ChatGPT को mobile पे यूज़ करने का बेस्ट तरीका कौन सा है फॉर FREE, देखेंगे आज के इस वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं digital tools, AI, ChatGPT के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। And ChatGPT is one of those things जो I think बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड सबको आनी चाहिए इन मेरी in my opinion. Basic prompts तो यूज़ करना आना ही चाहिए। एंड इसीलिए आज का मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेजॉरिटी लोग यहाँ पर mobile फ़ोन यूज़ करते हैं and I want everyone to use it. तो आज मैं कुछ आपको आसान तरीके बताऊंगा FREE में आप लोग ChatGPT का कैसे यूज़ करते कर सकते हो, mobile में कौन सा ऐप है, कौन सी Website है, सब कुछ आज के इस वीडियो में। ChatGPT क्या है अगर आपको नहीं पता है तो पहले आई बटन पे एक वीडियो बताया है मैंने, वो जाके देख लो। वहाँ पे ChatGPT का बेसिक्स क्लियर करें, एक ट्यूटोरियल बनाया मैंने ChatGPT के लिए कैसे साइन अप करना है, कैसे प्रॉम्प्ट्स वगैरह यूज़ करने हैं, वो सब आपको उन वीडियोज़ में मिल जाएंगे। तो नहीं पता है अगर अभी तक आपको तो वो वाले वीडियोज़ पहले जाके देख लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि इसको mobile पर कैसे यूज़ करना है। फिलहाल मैं आपको Android पर बताता हूँ एंड ये मोस्टली iphone पे भी चल जाएंगे। सबसे पहला और आसान तरीका है ChatGPT को यूज़ करने का कि आप लोग डायरेक्टली इसको अपने वेब ब्राउज़र में खोल लो अपने mobile के। तो ChatGPT मैंने खोल दिया, यहाँ पर नीचे हम लोग प्रॉम्प्ट टाइप कर देते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे चाहिए write me and and इस तरीके से यहाँ पर नीचे आपको आउटपुट मिल जाएगा। कॉपी करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर कॉपी का बटन आ जाएगा। वंस this is done, ये रहा कॉपी का बटन एंड that's it. इसके बाद यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर जाऊँगा, न्यू चैट पे क्लिक कर दूँगा, ठीक है, ये आ गया। इसके बाद यहाँ पे जा कर के I will click add to home screen, new chat add, ठीक है, टैप एंड प्लेस मैनुअली। तो मैं यहाँ पर इसको प्लेस कर देता हूँ। तो जब भी मुझे ChatGPT use करना रहेगा I will just click on this one and ये डायरेक्टली मेरे ब्राउज़र पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। दूसरा तरीका है यहाँ पर Bing app का यूज़ करना। Bing यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आता है और माइक्रोसॉफ्ट का ही ओपन एआई भी है एक तरीके से, वो उसमें इन्वेस्टर है, तो ChatGPT भी उनके अंडर ही आता है। तो उन्होंने ChatGPT technology को Bing में इंटीग्रेट कर दिया है। तो ये फ़िलहाल मैंने Bing app को यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। ये ब्राउज़र है, जैसे ही क्रोम ब्राउज़र होता है, ये Bing भी वैसा ही ब्राउज़र है, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आता है ये। इसमें यहाँ पर आपको जो सेंटर दिख रहा है, ये बी आइकन जो दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है एंड then ये हमारा चैट ओपन हो गया है। अब यहाँ पर Bing पे आपको तीन तरह की चीज़ें मिलती है, क्रिएटिव, बैलेंस एंड प्रिसाइज। अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट चाहिए, जैसे कि मैंने अभी हम लोगों ने एग्जांपल देखा था कि मुझे यहाँ पर चाहिए था this one, write me an email for seven days vacation, तो इसके लिए I will go with precise one. लेकिन अगर आपको क्रिएटिव चाहिए, पोएम्स वगैरह चाहिए, तो you can go with the creative side. And यहाँ से आप लोग ए आई आर्ट भी बना सकते हो, उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था, वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वो भी मैं अभी आपको यहाँ पे बना के बताता हूँ। ये आ गया है, जैसे आप लोग यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल करोगे कॉपी करने का बटन आ जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे जाते हैं, मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, clear, more creative, and then यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, यहाँ पर मैं इसको ऑडियो कमांड भी दे सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर इसको ऑडियो कमांड देने की कोशिश करता हूँ एक बार। हाँ, ये रहा audio, create me an image of Panda on a motor bike. Okay, so creative पे जब भी आप लोग क्रिएट करोगे तो यहाँ पर आपको इमेज भी क्रिएट करके दे देगा। अभी तक हमने सिर्फ टेक्स्ट देखा था, ChatGPT यहाँ पर सिर्फ आपको टेक्स्ट देता है, बट Bing AI के साथ में आप लोग इमेजेस भी क्रिएट कर सकते हो इनसाइड योर ऐप। तो ये यहाँ पर इमेजेस आ चुकी है, मैं यहाँ पर इसको ओपन कर सकता हूँ, ये ओपन हो गया है। And then if you want to download तो यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। तो सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, इमेजेस भी क्रिएट कर सकते हो। And then if you want to use it like a ChatGPT तो प्रिसाइज पे जाके आप लोग ChatGPT की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हो। तीसरा तरीका है यहाँ पर इसको यूज़ करने के लिए वो है Keyboard के अंदर। Keyboard के लिए यहाँ पर अगेन माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल ऐप आता है माइक्रोसॉफ्ट स्विफ्ट की, तो ये आपको इसका बीटा वर्जन डाउनलोड कर लेना है माइक्रोसॉफ्ट स्विफ्ट की बीटा। इसके बाद मैं आपको एक Keyboard खोल के बताता हूँ। Let's go to our WhatsApp. ठीक है, ये रहा मेरा व्हाट्सएप। यहाँ पर आया मैं, यहाँ पर आपको दिख जाएगा Bing का आइकन, ये रहा Bing AI का। एंड then यहाँ पर यू कैन सर्च, आप टोन सेट कर सकते हो, आप यू कैन रीराइट इट कि जैसे मैंने कहा wishing you a very happy birthday, ठीक है, यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया, अब ये मुझे रीराइट करके देगा इसको डिफरेंट टोन्स में। तो यहाँ पर ये इसने मुझे डिफरेंट टोन्स में रीराइट करके दे दिया है, professional, casual, happy birthday, have an awesome day, polite and social post. तो इसने ये बेसिकली रीराइट कर देगा। ये तो बड़ा सिंपल सा मैसेज था, लेकिन अगर कोई लॉन्ग मैसेज हो तो उसको डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज के लिए आपको रीराइट करके दे देगा। देन यहाँ पर चैट है, जैसे हम लोग यहाँ पर ChatGPT यूज़ करते हैं, Bing चैट जैसे मैंने अभी बताया था वैसे यहाँ पर आप लोग सेम इसका भी यूज़ कर सकते हो। वो आ गया है मोर प्रिसाइज, यहाँ पर आप अपने कमांड्स डाल सकते हो। तो ये रहा, तो ये आ गया है, आप लोग यहाँ पर इसको कॉपी कर सकते हो and then you can go back and paste कर दो अपने मैसेजेस में। सो ये तीन मेन तरीके हैं यूज़ करने के लिए। पहला है अपने ब्राउज़र के थ्रू, सेकंड है Bing ऐप के थ्रू, Bing AI के थ्रू, थर्ड है Keyboard के थ्रू। जो मेरा फेवरेट है वो था Bing ऐप, Bing AI, वो मुझे फेवरेट लगा है। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं यहाँ पे पर्सनली स्काइप का यूज़ करता हूँ, तो स्काइप में भी Bing AI इंट्रोड्यूस है। स्काइप के थ्रू मैं अपनी टीम्स के साथ कोऑर्डिनेट करता हूँ, तो स्काइप पे भी वो ऑप्शन है। डू लेट मी नो कि आप लोग किस तरीके से यूज़ करते हो ChatGPT का अपने mobile में in the comment section below. So that's all for this one. Video अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Good bye.